नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। chhattisgarh राउंड अप आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं पुनीत मिश्रा। चलिए खबरों की शुरुआत बड़ी खबर के साथ। छत्तीसगढ़ में bjp सरकार धर्मांतरण पर एक नया कानून बनाने जा रही है। मंत्री brijmohan agrawal ने इसका सदन में ऐलान किया और कहा कि धर्मांतरण रोकने के लिए धर्म स्वतंत्र विधेयक लाया जाएगा। news eighteen से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि पहले का धर्म स्वतंत्रता विधेयक किसी काम का ही नहीं है। धर्म परिवर्तन को रोकने में यह नाकाम है और इसीलिए सरकार धर्म परिवर्तन को लेकर एक कड़ा कानून लेकर आएगी।
पहले से हमारे यहाँ धर्म स्वातंत्र विधेयक है, कानून है, परंतु वो नखविहीन है, वो दंतविहीन है, वो धर्मांतरण, इलीगल धर्मांतरण करने वाले लोगों में किसी प्रकार का भय पैदा नहीं करता है। कानून तो ऐसा होना चाहिए जो अपराध को रोक सके। संशोधन विधेयक हम लाएंगे, वो लोगों में कानून तोड़ने पर का भय पैदा करेगा, डर पैदा करेगा और छत्तीसगढ़ में जो लोभ लालच के दम पर, पैसे के दम पर धर्मांतरण होता है वो रुकेगा और जो समाज में संघर्ष पैदा हो रहा है वो भी रुकेगा।
पैदा हो रहा है वो रुकेगा। नख और दंत विहीन पुराने कानून को बता रहे हैं brijmohan agrawal. आकाश शुक्ला हमारे संवाददाता हमारे साथ रायपुर से इसी खबर पर लाइव जुड़े हुए हैं और सीधे उन्हीं के पास चलते हैं, उनसे जानकारी लेते हैं। आकाश, पुराने कानून को नाकाफी बताया जा रहा है और कहा है कि वो नख विहीन है, दंत विहीन है और ऐसे कानून का फायदा क्या, क्योंकि लाभ लोलच लालच देकर धर्मांतरण जो है वो कराया जा रहा है। विपक्ष की तरफ से इस पर क्या प्रतिक्रिया आई, क्योंकि नया कानून या संशोधन विधेयक जो है लाने की बात सरकार अब कहने लगी।
जी बिल्कुल, देखिए जब विधानसभा चुनाव चल रहा था या उससे पहले भी तो धर्मांतरण के मुद्दे को जो है वो भाजपा लगातार उठाती रही, बुनाती रही। कई क्षेत्रों में धर्मांतरण के बड़े मामले सामने आते रहे।
हम्म
इस, इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो congress सरकार थी वो बैकफुट पर नजर आती रही। अब देखिए वो जब भाजपा चुनाव जीती है, बहुमत में आई, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा मुद्दा, बड़ा बड़ा कारण है वो धर्म परिवर्तन का भी रहा है। तो ऐसे में जब सत्ता आई, ये बहुमत से सरकार बनी, तो एक धर्म परिवर्तन कानून लाने की बात लगातार कही जा रही थी। इसको लेकर जो है भाजपा सरकार कहीं ना कहीं पॉजिटिव थी, लेकिन सत्र में आज मंत्री brijmohan agrawal ने घोषणा कर दी है, बड़ी घोषणा कर दी है। धर्म स्वतंत्र विधेयक लाने के, के लिए उन्होंने घोषणा की है। ये इसी सत्र में ये विधेयक लाया जाएगा, इसको लेकर पूरी तैयारी कर ले गई कर ली गई है। इसका प्रारूप क्या होगा, ये किस तरीके से होगा, कितना इसमें सजा का प्रावधान होगा धर्म परिवर्तन करने के लिए, स्वेच्छा से अगर कोई धर्म परिवर्तन करता है तो उसके क्या नियम होंगे होंगे अगर लोभ लालच देकर धर्म परिवर्तन कराया जाता है तो कितना सजा का प्रावधान होगा, ये तमाम जो है इस कानून में होने वाला है। और ये लाने के बाद जो है वो सत्ता पक्ष जो है लगातार अपने कमिटमेंट को पूरा करने की बात है, कह रहा है। जी।
अनिल सिंह चौहान congress प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे बातचीत कर लेते हैं कि क्या उनकी राय इस पर। चौहान साहब, धर्मांतरण को लेकर एक नया विधेयक लाने की सरकार तैयारी कर रही है, congress का इस पर क्या मत है? क्योंकि पिछले वाले कानून को लेकर यह कहा गया कि नख और दंत विहीन यह है।
जी, सबसे पहले आपको और आपके दर्शकों को नमस्कार।
जी।
और मैं ये कहना चाहता हूँ, धर्मांतरण के विषय में जब लोकसभा का चुनाव सामने है तो भारतीय जनता पार्टी को जब जब ये चुनाव आते हैं तो इस तरह के विषय याद आते हैं। आज आप देखिए कि दुर्ग जिले में जिस तरह से चर्च में घुस के बजरंग दल के गुंडों ने मारपीट की और जिस तरह से धर्मांतरण के नाम पर इन लोग पूरी तरह से हिंसा और बवाल मचाकर रखे हैं।
हम्म हम्म
दस साल केंद्र केंद्र में इनकी सरकार बड़े बहुमत से है, इन लोगों ने कानून क्यों नहीं बनाया?
हम्म हम्म
और जब पंद्रह साल रमन सरकार थी, सबसे ज्यादा धर्मांतरण और सबसे ज्यादा चर्च तो उस समय बने, कानून क्यों नहीं बनाया?
हम्म हम्म
साहब, लोकसभा के आम चुनाव आ गए हैं और आम चुनावों को लेकर ये शिगूफेबाजी और फिर से एक बार धार्मिक उन्माद और धार्मिक ध्रुवीकरण का खेल भाजपा अपने पुराने हिसाब से खेलने लगी है।
हम्म हम्म धार्मिक उन्माद और धार्मिक ध्रुवीकरण का खेल खेला जा रहा है, आपका यह आरोप है।
और भारतीय जनता पार्टी की
संजय श्रीवास्तव bjp प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। संजय जी, क्या कहना है आपका? ये congress की तरफ से उन्माद फैलाने का आरोप लगाया जा रहा है। संजय जी।
जी जी, मेरी आवाज आ रही है?
जी।
देखिए, ऐसा है कि धर्मांतरण के नाम पर भी बैकफुट पर आकर जो अपनी राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं उस पार्टी का नाम है congress.
हम्म
शायद इनको जानकारी नहीं है कि धर्म परिवर्तन के लिए भी संविधान में नियम है, अधिनियम है, उसका पालन हो, हमें कहीं आपत्ति नहीं है। ये बार बार कहते हैं कि डॉक्टर रमन सिंह की सरकार के समय चर्च बहुत बने, हमें चर्च बनाने पर आपत्ति नहीं है। तीन बार सुन ले ध्यान से जरा, चर्च बनाने पर आपत्ति नहीं है।
हम्म
मैं फिर से बोल रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, जिस बात को आप समझ ही नहीं पाए क्या है।
हम्म हम्म
विषय ये है कि लालच पे तमाम प्रकार के शिगुफे छोड़कर, किसी की कमजोरी को समझकर, किसी की गरीबी को ताक पर रखकर यदि किसी को जबरदस्ती धर्म परिवर्तन कराया जाता है, उसका विरोध करने वाली पार्टी का नाम bjp है।
हम्म हम्म
ये तुष्टिकरण करने वाली पार्टी congress नहीं है कि जहां वोट बैंक मिले तुष्टिकरण।
हम्म हम्म
देश की आजादी के पहले से देश की आजादी के बाद देश का बंटवारा करने वाले तुष्टिकरण के आधार पर लोग वोट बटोरने वाले congress सवाल खड़ा करती है।
हम्म हम्म
आप किसी की कमजोरी या किसी की आ, उसको कमजोरी को समझकर आप यदि इस पर धर्म परिवर्तन कराते हैं तो इस पर तो आक्रमण होगा। और आज प्रसन्नता का विषय है कि ये विषय आया है, यदि सदन के अंदर में आया।
हम्म नहीं, लेकिन ये ये पुराना वाला धर्म स्वातंत्र विधेयक जो है वो पिछला वाला नख दंत विहीन कैसे था और इस बार नया जो होने वाला है उसमें क्या होगा, खैर वो तो पता चलेगा, लेकिन पिछला वाला काम का नहीं था, ये कह रहे हैं मंत्री जी।
वाला विषय नहीं है। विषय ये है कि अब नए उस पर और भी कड़ाई करने का विषय है।
हम्म
कहीं ना कहीं कुछ कमियां रहेंगी कि लिबरल होगा कुछ, इसलिए लोगों को डर है और वो नहीं है। कहीं ना कहीं इस पर आक्रमण करने की जरूरत है। और मुझे देखिए, किसी भी नियम पे जब उस पर रिव्यू करते हैं, कहीं कोई कमी रहती है तो उसमें परिवर्तन होता है। वही अंग्रेजों के जमाने के नियम, प्रक्रिया, कानून बने हुए थे जिसको माननीय मोदी जी की सरकार लगातार पिछले दिनों भी करी है।
हम्म
तो इसको रिव्यू करने की आवश्यकता है।
हम्म
congress अपने अपने तरीके से, अपनी सहूलियत के हिसाब से बनाती थी। और आपको मालूम है, कश्मीर का भी मामला मालूम है कि पर्दे के पीछे से किस तरीके से पैंतीस को जोड़ा गया।
हम्म
तो ये congress का है, ये राजनीतिक रूप से लाभ मिले।
हम्म
तो मुझे लगता है कि हर एक जो नियम कानून बने उसका रिव्यू करने की आवश्यकता है। और किसी को भी किसी के धर्म पर जबरदस्ती जाकर धर्म परिवर्तन कराने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं।
ठीक है।
कड़े कानून होने चाहिए ताकि कोई हिम्मत नहीं करे।
हम्म
और मुझे लगता है कि congress को भी अब
ठीक है, चौहान साहब से समझ लेते हैं ना। चौहान साहब, क्या आप इस बात से इत्तेफाक रख रहे हैं संजय जी की बात से?
देखिए, पंद्रह सालों तक इनकी सरकार थी इस प्रदेश में और बात चर्च बनाने की नहीं है। आप देखिए, सर्वाधिक धर्मांतरण उसी समय में हुआ और अगर लोभ, लालच और कमजोरी देकर हो रहा था तो कितने प्रकरण इन्होंने दर्ज किए और अभी तक जो पुराना अधिनियम है उसके हिसाब से कितने प्रकरण इन्होंने दर्ज किए।
हम्म हम्म हम्म
साहब, सिर्फ लोकसभा के आम चुनाव है और भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ धार्मिक भावना को भड़काना है और ये जानते हैं कि तीन परसेंट अल्पसंख्यक इस प्रदेश में निवास करते हैं।
हम्म ठीक है।
संतानवे परसेंट वोटरों को प्रभावित करने के लिए चुनाव के पहले एक शिगूफेबाजी है, धार्मिक भावना।
हम्म चलिए ठीक है, शिगुफाबाजी congress बता रही है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का अपनी प्रतिक्रिया देने के लिए। bjp congress की प्रतिक्रिया आपने सुनी और आकाश आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए इस खबर पर। इधर chhattisgarh सरकार ने तैंतीस हजार शिक्षकों की भर्ती का एक बड़ा ऐलान कर डाला है लोकसभा चुनाव के पहले। शिक्षा मंत्री brijmohan agrawal कह रहे हैं सदन में कि एक साल में तैंतीस हजार शिक्षकों की भर्ती की जाएगी और यह भी कहा कि पच्चीस हजार स्कूल इंग्लिश मीडियम बनाए जाएंगे। उन्होंने स्वामी आत्मानंद स्कूल को लेकर पिछली congress सरकार पर हमला बोल डाला।
हम अगले पांच सालों में पच्चीस हजार स्कूलों में एक सेक्शन जो होगा वो इंग्लिश मीडियम का होगा। हमको congress के जैसे हेफाजर्ड वे में बिना व्यवस्था के, बिना पैसे के स्वामी आत्मानंद स्कूल खोल लेना और बाद में उसमें अव्यवस्थाएं होना, हिंदी स्कूलों को बंद कर देना, टीचरों की व्यवस्था नहीं होना, कोई स्थायी व्यवस्था नहीं होना। अब हम जो भी व्यवस्था करेंगे वो स्थायी व्यवस्था के साथ। निश्चित रूप से हम एक साल में तैंतीस हजार पदों की भर्ती कर देंगे, क्योंकि हमने एक साथ पूरे डाटा कलेक्ट किए हैं और डाटा कलेक्ट करने के बाद पिछली बार सरकार ने तेरह हजार पदों की भर्ती की, उन तेरह हजार में भी आठ हजार लोगों को नियुक्ति दी, उन पांच हजार को हम नियुक्ति दे रहे हैं। उन्होंने सब्जेक्ट टीचर की भर्ती नहीं की।